मोगा के गाम बागा पुराने में पारिवारिक रंजिश के चलते दो दुकानदर आपस में बिढ़ गए गटना में एक पक्षने गोलिया भी चलाई जिसमें एक व्यक्ति को गोली का छर्रा लगने से जख्मी हो गया ये सारी गटना आसपास लगे सीसी टीवी कैमरे में कैद हो गई थी वहीं गोली चलाने वाले आरोपी को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है मिली जानकर के मताबिक गोली चलाने वाले आरोपी की पुरानी पारिवारिक रंजिश बताई जा रही है जिसके कारण गुस्से आरोपी ने पहले दुकान के बाहर बाइकों में तोड़ फोड़ की और फिर वैपन निकाल कर फायर कर दिया फायर के दौरान छर्रा लगने से एक व्यक्ति घायल हो गया वहीं दुकानदा ने कहा कि गुली चलाने वाला व्यक्ति कुछ दिन पहले ही जमानत पर रिया हुआ है पुलिस ने मामले में दो लोगों को हिरास्त में ले लिया है कि अगान में आई यो ते मेरा रूट्डे आई शांकर जूलर ना बारा साल तो ने गौंण चाहिए जाए तो डेड़ दो साल पे लो ओव उन्हां नहीं चले ता उन्हांने तक के नाल पच्ची दन पे लो मेरी जुकान दाना शंकर जूलर दे शोरूम ते तक के नाल चेप आता हो लोग कानू केंदे या वही असली दकान एई या शंकर जूलर जाज की साधी कोई भी नमी शोरूमाई नहीं खोलेया साधीयों प्राणी दकान शंकर जूलर एकके ही है यह लोग कानू मैस गाइड कार दे याज बार्च मोटर संगल खड़े सी सार्जी दो इनना ने यह जो नाहीं पान तोड किति यह दो आसी यो दा वरोध करां लें भाट